हेलो स्टूडेंट्स वेलकम बैक तो आज का जो हमारे टॉपिक है वह हेट्रोथेलिजम इन फंजाएंग तो जो हेट्रोथेलिजम टॉपिक है यह बहुत-बहुत-बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है और यह BSC, MSC आपका नेट का इग्जामिनेशन जो होता है उसमें भी इस इस टर्म वस फिर्स यूज बाइ अमेरिकन जेनिसिस्ट A. F. Blacksley A. F. Blacksley ने 1904 में इस वर्ट को डिस्कावर किया था फिर्स्ट यूज किया था और यह जो हेट्रोथेलिजम का जो फिनॉमेना है उन्होंने किसमें इसको अब्जर्व किया था जो कुछ स्पीशीज है मॉ आपको बता दू कि हेट्रोथेलिजम सेक्षल एक्षण नहीं होता but sexual reproduction की तरह होता है ठीक है इसमें बहुत फरम कैं So it occur in the place of sexual reproduction ये observe किया गया कि कुछ जो species थी मौरकरेज की उसमें zygospore जो है वो कुछ में तो independently बन रही थे बट कुछ में क्या हो रहा था जब opposite strains के दो mycelia जो है different strains के that is positive and negative strain के जब आपस में interact कर रहे थे या contact में आ रहे थे तो उससे zygospore बन रहा था ठीक है तो zygospore क्या चीज होती है? zygospore एक resting spore होता है जनररी thick ward spore होता है और ये आपकी algae हो गया पंजाय हो गई इन सब में form होता है तो अब हम देख लेते हैं heterothelism heterothelism वो condition होता है जहां पे क्या है कि दो opposite strains के जो mating type होते हैं वो आपस में interact करते हैं और उन दोनों के interaction से क्या होता है? zygospore की formation होती है और homothelism क्या होता है? homothelism वो condition होती है जहां पर क्या होता है? कि जो हमारे zygospore है वो independently बनते हैं बिना किसी दूसरे जो है individual पे dependent होए ठीक है? यह चीज़ है यहां पर आप समझ जाएंगे जिसलिए यह मैं आपको diagram दिखा रही हूँ तो यहां पर यहां पर light color मैंने बनाया है जो क्या आपको show कर रहा है? मैंने light color है यहां पर बनाया है यहां आपको क्या show कर रहा है? यह है आपका mycelia ठीक है? जो negative strain का है यहां पर positive strain का mycelia है और यह जो है यहां पर इसका जो strain है negative वो है यहां पर positive है अब क्या होगा? कि जब यह जिस point में भी यह दोनो opposite strain के हाइफे आपस में contact में आएंगे वहां पर क्या होगा? जाएगो sports की formation होगी ठीक है? तो अब क्या है हेट्रोथालिजम में आपको बस main चीज यह याद रखनी है हेट्रोथालिजम जो phenomenon है उसकी existence के लिए उसको अकर होने के लिए दो different mating types तो opposite strain के mating types बहुत बहुत important है ठीक है? अब हम पढ़िंगे किसके types के होते है? जनली दो तरह का होता है यह पहला होता है morphological heterothalism और दूसरा होता है physiological morphological heterothalism में क्या होता है? कि इस condition में जो female और जो male sex organs है, जो gametes है, जो gametes है वो क्या होते हैं? morphologically different होते हैं morphologically different कहने का मतलब है कि जो उनके जो outer features है जो इसका outer appearance होते हैं वो क्या होते हैं दोनों ही sex organs different होते हैं और इस तरीके से इतने different होते हैं कि आप easily find out कर सकते हैं कि वो male है या फिर female है example जैसे अटलिया आपका ambisexualist ठीक है अब क्या होता है कि जो blastocladyla होता है उसमें क्या होता है कि male gametangia female से smaller होता है और यह हमें कैसे पता चल रहा है क्योंकि हम बोल रहे हैं कि morphological heterothelism में morphological differences होते हैं और हम morphological differences देखे easily पता लगा सकते हैं कि male कौन सा है और female कौन सा है वाइट हाउस जो थे generally उन्होंने haplodioces term यूज किया था morphologically different जो heterothelic species है उनके लिए अब है physiological heterothelism तो physiological heterothelism में क्या होता है कि यहां पे क्या होता है कि जो दो different hyphae है वो physiologically जो है different होते हैं gametangia and gametes जो है वो morphologically तो आपको कोई differentiation शो नहीं करेंगे लेकिन physiologically वो behave करेंगे differently morphologically का मतलब ही कि उनका जो outer appearance है जो उनके जो outer external features है वो similar रहेंगे आप find out नहीं कर सकते ही कौन सा male है कौन सा female है लेकिन जो उनका physiological जो behavior होगा जो internal functioning होगी जो internal structure होगा वो different होगा अब क्या है physiological heterothelism is of two types पहला आता है हमारा two allele heterothelism और आता है multi allele heterothelism अब मैं आपको बताओ allele क्या होते हैं allele generally जो है chromosomes में एक specific locus होता है वहाँ पे ये alleles present होते हैं ये हम law of inheritance में पढ़ते हैं जब आप heredity वाल chapter से deal करेंगे तो वहाँ पे alleles हो गया ये सब आप discuss करेंगे तो क्या होता है कि allele जो है specific trait या character के लिए responsible होता है अब हम पहले पढ़ते हैं two allele heterothelism तो two allele में क्या होता है कि यहाँ पे जो भी दो nuclei mate करते हैं जो भी दो mating type होते हैं उनके nuclei जो हैं दोनों क्या होते हैं different होते हैं और वो different उनके genetic characters होते हैं ठीक है hereditary जो भी उनका है वो सब different होता है यहाँ पे क्या है कि जो compatibility होती है मतलब कि जो meeting होती है interaction होता है उसे कौन control करता है जो pair of jeans होते हैं और उन pair of jeans को हम कैसा represent करते हैं उसमें एक हम capital A represent करते हैं एक small a हमें पता है कि capital वाला हमेशा dominant होता है small वाला हमेशा responsive होता है ठीक है और यह दोनों ही क्या होते हैं पेयर में present होते हैं एक का पेयर होता है उसमें दो होते हैं और वुआ होते हैं संस्क्राइथ संद्राइश होते हैं से प्रीजिंट करें manière अब क्या होगा जब होती है तो होता है chromatid ka थीख है तो chromatid का Carson मिधुर्स से क्या होगे कि हाफ जो होंगे हाफ जो होंगे उसमें positive ली जले जाएंगे हाफ sports में और हाफ sports जो बनेंगे उसमें negative लीटिव फोले जाएंगे ठीक है हमने पढ़ा तो इसमें नेगरटिव मैसीलिया बनाएंगे, तो इसलिए क्या है कि मैसील यह दो सेम इस्ट्रेंग आपस में कभी भी कम्पाटिबल नहीं होते हैं, they are incompatible incompatible मतलब उनमें कभी meeting या कभी उनमें interaction हो ही नहीं सकता है हमेशा opposite जैसे plus minus में हो सकती है meeting ये compatible है minus plus हो सकता है लेकिन plus plus या minus minus दो same strains कभी भी आपस में interact नहीं कर सकते वो incompatible हो जाते हैं heterothelism हमको यही बोलता है यही जो है phenomena है heterothelism का कि हमको दो different strains चाहिए जैसे हम male female जब sexual reproduction होती है humans में हम लेते हैं एक sperm होता है क्या कभी दो sperms आपस में fuse करते हैं नहीं करते हैं न कोई दो ओम आपस में fuse करते हैं opposite एक sperm आएगा एक ओम आएगा ठीक है यह चीज़ है तो इसलिए क्या है कि थोड़ी जो है अगर हम compatibility चाहते है sexual reproduction चाहते है heterothelism चाहते हैं तो mating type plus और negative जो है वो essential है यह पकसीनिया ग्रामिनीज आप इसे प्यूसीनिया ग्रामिनीज भी कह सकते हैं उसमें होता है यूस्टी लेगो कोली री में होता है तो अब है हमारा multiple allele heterothelism तो multiple allele heterothelism में क्या होगा कि यहाँ पर क्या होता है more than two allele two allele में क्या था two allele heterothelism में वहाँ पर एक locust पर दो allele जो pair में थी यहाँ पर क्या होगा दो से जादा allele होंगे तो क्या है कि यहाँ पर क्या है उसके चांस बढ़ जाते है ठीक है अब यह टू टाइप्स का होता है Multiple Alleyle Heterothelism एक होता है हमारा Bipolar Multiple Alleyle Heterothelism और एक होता है हमारा Tetra Polar Multiple Alleyle Heterothelism Bipolar Multiple Alleyle Heterothelism में क्या होता है कि यहाँ पर एक ही लोकस में दो से ज़ादा Alleyles present होंगे ठीक है दो से जादा ऐलील्स होंगे एक ही लोकस में present जैसे माल लेजिए एक लोकस है L वहाँ पे different ऐलील्स present है like L1, L2, L3, L4 and till L L तो यहाँ पे एक single लोकस L पे present है अब क्या होगा कि माइटॉर्टिक डिविजन होगा माइटॉर्टिक डिविजन के बाद क्या होगा कि जो number of mating types हैं वो बनेंगे और जो यह number होता है na mating types का यह किस चीज़ पर depend रहता है number of alleles पे जितने जादा alleles होंगे उतने जादा क्या बनेंगे mating types की formation होगी अब एक चीज़ याद रखनी है कि जो थैलस में L1 allele present है वो थैलाई या वो थैलस उसी थैलस के साथ interact करेगा या compatible होगा जिस थैलस में L1 के अलावा कोई दूसरा जो है allele होगा एक चीज़ है मान लिजिए एक हमारे पास थैलस है उसमें L1 allele है और दूसरा थैलस है उसमें L1 allele है important है तो इसलिए क्या है यह हमने पहले भी पढ़ा था compatibility के लिए different stress का होना बहुत important है तो यहाँ पे हम negative positive ना लेके यहाँ पे हम L1, L2, L3 allele बोल रहे है तो यह बात आपको याद रखने है तो क्या है कि जब क्या होता है कि दो same थैलाई जो है with same allele जब same allele होते है दो थैलाई में जैसे एक थैलाई में L1 है दूसरे में भी L1 है तो वो compatible नहीं है वो क्या होते है? इंकम्पाटिबल होते है तो इंकम्पाटिबल जो फेनामिन आता है उसको हम भोलते है és incompatibility factor और इंकम्पाटिबलिटी factor कर बाता है जब दो थेलाई में या थेलस में एक जैसे अलियस होते हैं जैसे अगर एक में एल्वन हैं तो दूसरे में भी एल्वन है ठीक हैं Compatibility तब आती है Compatible वो तब होंगे जब एक में एल्वन होगा और दूसरे में L1 के अलावा कोई भी दूसरा हो सकता है अब देखिए जैसे ये बैसिडियो माइसी टीज में होता है except rust and smults अब जैसे मैं आपको डाइग्राम से आप बहुत अच्छी तरीके समझ जाएंगे जैसे मान लीजी ये चार थैलाई है हमारे पास और ये चार थैलाई है एक में L1 एलील है N का मतलब है non compatible और C का मतलब है compatible तो एक थैलाई में L1 है दूसरे में L1 है तो क्या है ये दोनों आपस में compatible होंगे ये आपस में compatible नहीं होंगे क्योंकि हमें पता है कि compatibility होने के लिए दोनों ही थैलस में अलग-अलग strains का यानि कि अलग-अलग अलील का होना जो है वो important है तो ये चीज़ आपको याद रखें जैसे अगर मान लो एक में L2 है एक में L1 है ये compatible होंगे क्योंकि एक थैलस में तो L1 अलील है दूसरे थैलस में L2 है तो ये आपस में compatible होंगे ऐसी L3 है L1 है ये compatible होंगे L1, L4 और L1 ये भी compatible होंगे ठीक है ऐसी ये table है आप समझ जाएंगे इसको जैसे हम Mendels की law में करते थे वैसी पढ़ना है हमको ये जो दूसरा हाता है हमारा tetra polar multiple alleles heterothelism यहाँ पर क्या होता है कि दो different loci में दो लोकस होते हैं उन में आधे आधे जो हैं एलील्स प्रेजंट होते हैं जैसे दो लोकाई है हमारे पास L1 और L2 क्रोमोजोम्स होते हैं हुसमें क्र από होते हैं वो क्र dataset στο मेर से अटास रहते हैं और उन क्रोम Abram में क्या होते हैं थो लोकाई होते हैं उन लोकाई हम या लोकस में क्या होत अधिक होते हैं तो क्या होगा एक लोकस पे at least एक लोकस पे जो है hundred alleles present होते हैं अब क्या चीज आती है कि if the alleles composite इसमें भी वही चीज है अगर दो थालस में alleles same होंगे ठीक है same pair of alleles अगर दोनों में होगा तो वो compatible नहीं होंगे compatibility के लिए different alleles का होना important है मान लिजिए जैसे यहां पर हम pair में क्यों ले रहे हैं क्योंकि यहां पर दो लोकस मान लिजिए यह है इसमें a1 b1 है इसमें a1 b1 क्या यह दोनों आपस में compatible होंगे नहीं होंगे यह दोनों आपस compatible नहीं होंगे compatible होने के लिए एक A1 B1 है तो दूसरे को इसके A1 B1 के अलावा और कोई भी अगर पेर होगा तो वो compatible होगा जैसे A2 B2 है तो दोनों में अलग अलग है लील से इसमें 1 है इसमें 2 है तो यह compatible होंगे ठीक है यहाँ पर हम दो क्यू ले रहे हैं क्योंकि यहाँ पर दो लोकस पर प compatible NFC का मतलब है not fully compatible और C का मतलब है compatible यहाँ पर मैंने नीजेसे mention किया है आप यहाँ पर देख सकते हैं अब जैसे मैं आपको बता दू सबसे बहले हम पढ़ेंगे non-compatibility का case non-compatibility का case तब बनेगा जब दोनों ही थैलाई में same pair of alleles होंगे जैसे एक थैलाई में अगर A1 B1 है तो दूसरे में भी A2 B2 हैं तो यह क्या है non-compatible होंगे opposite नहीं है ना एक जैसे हैं देखो A1 B1 A1 B1 ठीक है not fully compatible का case कब बनेगा जब क्या होंगे कि दोनों pairs में से एक pair तो दोनों ही थैलाई में same होंगे लेकि दूसरा जो होगा pair का जो allel होगा वो different होगा जैसे कि एक में अ not fully compatible होंगे पहली बात यह completely compatible क्यों नहीं है क्योंकि देखो यह जो pair है और जो यह pair है इसमें A1 A1 दोनों में same है तो यह तो कहीं से compatible नहीं होए लेकिन यह आधे compatible क्यों है क्योंकि यहाँ पर B1 allel है यहाँ पर B2 है second जो allel है दो allel जो है वो तो अलग-अलग है ना भले ही pair में यहाँ पर दोनों में starting के जो first जो दोनों में एक एक allel है वो same है लेकिन दूसरे क्या है different है तो इसलिए यह not fully compatible है अब बात करते compatibility कि जब दोनों में different strains होंगे एक में A1 B1 है तो एक में A2 B2 है दोनों में अलग- B2 में A1 B1 यह not fully compatible होंगे क्योंकि यहाँ पर A1 A1 देखो same है दोनों में यहाँ पर B1 और B2 है तो यह आधे तो है ना आधी चीज़ तो इसमें different है तो यह not fully compatible होंगे तो इस तरीके से आपको यह पढ़ना है टाइग्राम के साथ अगर आप इसे समझेंगे तो आपके लिए बहुत easy हो जाएगे चीज़ तो hopefully आपको यह topic समझ में आया होगा और आप इसको दो से तीन बार देखिए आपको अच्छी से समझ में आ जाएगा thank you